हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं my YouTube channel Ak study point. आज हम पढ़ेंगे Du sol BA program first year first semester history का चैप्टर थ्री, हड़प्पा सभ्यता। प्रस्तावना। सिंधु सभ्यता का नाम लेते ही स्मृति पटल पर एक ऐसी नगरीय साक्षर संस्कृति की तस्वीर उभरती है तस्वीर उभरती है। सिंधु सभ्यता का नाम लेते ही स्मृति पटल पर एक ऐसी नगरीय साक्षर संस्कृति की तस्वीर उभरती है जो तीसरी शताब्दी तथा दूसरी शताब्दी के प्रारंभ में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के इर्द गिर्द विकसित हुई। सिंधु सभ्यता का नाम लेते ही ऐसी समृद्धि एक पाटल नगरीय शास्त्र संस्कृति की उभरती है, तस्वीर उभरती है जो तीसरी शताब्दी तथा दूसरी शताब्दी के प्रारंभ में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के इर्द गिर्द की विकसित हुई है, जिसके जो उसकी सिंधु और उसकी सहायक नदियों के इर्द गिर्द विकसित हुई है। इसके प्रथम ज्ञात नगर हैं, इसके प्रथम ज्ञात नगर हैं। हड़प्पा जो सिंधु नदी सिंधु नदी के सहायिका रावी नदी के सूखे तल के किनारों पर है। हड़प्पा सभ्यता जो सिंधु नदी सिंधु नदी के सहायिका रावी नदी के सूखे तल पर, तल के किनारों पर है। और मोहनजोदड़ो जो, जो सिंधु नदी के पड़ोस में ही उसके प्रवाह की दिशा में 570 किलोमीटर पर अवस्थित है। फिर भी भौगोलिक दृष्टि से इस प्रारंभ इसे प्रारंभ इस सभ्यता जिसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, फिर भी भौगोलिक दृष्टि से इस सभ्यता जिसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं और जो इसका प्रथम ज्ञात स्थल है और जो इसका प्रथम ज्ञात स्थल है में सिंधु क्षेत्र में क्षेत्र से अधिक हिस्से शामिल थे और सिंधु क्षेत्र में इससे अधिक हिस्से शामिल थे। ये पूर्ण और दक्षिण पूर्ण में नदी तटीय निम्न भूमि एवं उत्तर में उच्च भूमि वाले क्षेत्रों और सिंधु प्राणी के दक्षिण पश्चिमी और दक्षिण पूर्व के तटीय कटिबंध तक कटिबंध तक फैला है। ये पूर्ण पूर्व और दक्षिण पूर्व नदी तटीय निम्न के भूमि उत्तर में पूंछ उच्च भूमि वाले क्षेत्रों और सिंधु प्राणी के दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व के तटीय कटिबंध तक फैला था। नेक्स्ट पॉइंट इज सिंधु सभ्यता का स्वरूप। सिंधु सभ्यता का स्वरूप। इस सभ्यता की विविध विशेषताओं पर विचार करने से पहले इसके स्वरूप का उल्लेख करना आवश्यक है। इस सभ्यता की विविध विशेषताओं पर विचार करने से पहले इसके स्वरूप का उल्लेख करना आवश्यक है, ताकि ये स्पष्ट हो सके कि कौन से ऐसे तत्व हैं जो इसे भारतीय उपमहा उपमहादेश के अन्य समकालीन संस्कृतियों और पश्चिम एशिया तथा मिस्र के कांस्य युग के युग से अलग करते हैं।
इस सभ्यता की विविध विशेषताओं पर विचार करने से पहले इसके स्वरूप का उल्लेख करना आवश्यक है, ताकि ये स्पष्ट हो सके कि कौन से ऐसे तत्व हैं जो इसे भारतीय उप महादेश की अन्य समकालीन संस्कृतियों और पश्चिम एशिया तथा मिस्र के कांस्य युग से अलग करते हैं। संस्कृतियों और पश्चिम एशिया तथा मिस्र के कांस्य युग से अलग करते हैं। सिंधु सिंधु घटनाक्रम को सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसने अपने में ऐसे सामाजिक ढांचे और संगठन युक्तियों को युक्तियों को समाविष्ट किया है जो इसके विशिष्ट सांस्कृतिक रूप का निर्धारण के महत्वपूर्ण कारक बने। सिंधु घट सिंधु घटनाक्रम को सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसने अपने में ऐसे सामाजिक ढांचे और संगठन युक्तियों को समाविष्टित किया है जो इसके विशिष्ट संस्कृति, सांस्कृतिक स्वरूप के निर्धारण के महत्वपूर्ण कारक बने। ये अपने समय का एकमात्र साक्षर उपमहाद्वीपीय भूखंड था। यह अपने समय का एकमात्र साक्षर और उपमहाद्वीपीय भूखंड था। अब तक चार हज़ार से अधिक सिंधु अभिलेख पाए गए हैं। अब तक चार हज़ार से अधिक सिंधु अभिलेख पाए गए हैं और ये सही है कि वे अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं और ये सही है कि वे अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं, लेकिन इतना निश्चित है कि उस लिपि का उपयोग वाणिज्यिक उद्देश्यों जैसे कि मोहरों और मुद्राकणों से संकेतित होता था। लेकिन इतना निश्चित है कि उस लिपि का उपयोग वाणिज्यिक उद्देश्यों जैसे कि मोहरों और मुद्राकणों से संकेतित होता था। व्यक्तिगत पहचान जैसा कि कणों, कांस्य उपकरणों इत्यादि पर किए गए उथले उत्कर्णियों से जाहिर होता है और व्यक्तिगत पहचान इसकी जैसा कि कणों और कांस्य उपकरणों इत्यादि पर किया गए उथले उत्कर्णियों से जाहिर होता है। और सभ्यता नागरिक उद्देश्य जैसा कि धोलावीरा में एक अति विशाल पट के अवशेषों से प्रकट होता है के लिए किया जाता है। इस सभ्यता की खास विशेषता थी इसकी अधिवास पद्धति, जिसमें नगर और कस्बे की विशेष महत्ता थी। जैसा कि धोलावीरा में एक अति विशाल पट के अवशेषों से प्रकट होता है कि के लिए किया जाता है। इस सभ्यता का खास विशेषता थी इसकी अधिवास पद्धति, जिसमें नगर और कस्बे की विशेष महत्ता थी। इन नगर केंद्रों में केंद्रों की स्मारक स्वरूप संरचनाएं जिसके जिनके निर्माण के लिए काफ़ी श्रम एवं संसाधनों की आवश्यकता हुई। इन नगर केंद्रों की स्मारक स्वरूप संरचनाएं जिस जिनके निर्माण के लिए काफ़ी श्रम एवं संसाधनों की आवश्यकता हुई हुई होगी और जहां विभिन्न प्रकार के आर्थिक क्रियाएं निष्पादित की जाती हैं होंगी। इस सभ्यता के अन्य विशिष्ट अभिलक्षण हैं। पूर्व में सिर्फ मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की विशाल सभ्यता स्पन नगरों के रूप में ज्ञात थे, लेकिन आज हम कई ऐसे नगरों के बारे में जानते हैं जिनके आयाम उन्हें समान हैसियत प्रदान करते हैं।
जहाँ विभिन्न प्रकार के आर्थिक क्रियाएं निष्पादित की जाती होंगी। इसकी सभ्यता के अन्य विशेष अभिलक्षण हैं। पूर्व में सिर्फ मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सभ्यता की विशाल सभ्यता संपन्न नगरों के रूप में ज्ञात थे, लेकिन आज हम कई ऐसे नगरों के बारे में जानते हैं जिनके आयाम उनके उन्हें समान हैसियत प्रदान करते हैं। जैसे चेलिस्तान में गेव गेवरीवाला, कच्छ में धोलावीरा और हरियाणा की राखी गाड़ी के राखी गाड़ी वे काफ़ी दूर में फैले हैं। जैसे चेलिस्तान में गावेरीला गावरीवाला, कच्छ में धोलावीरा और हरियाणा में राखी गाड़ी वे काफ़ी दूर में काफ़ी दूर में फैले हैं और इतने बड़े पैमाने पर आबादी के समुच्चय के निर्माण के प्रतीक जो पूर्व में ज्ञात नहीं थे। इन नगरों इन नगर केंद्रों से प्राप्त जेवरों, मूर्तियों और मोहरों की भारी मात्रा और एक रूपता से जाहिर होता है कि शिल्प उत्पाद मुख्य रूप से नगरवासियों की मांग के अनुकूल होते थे। इन नगर के केंद्रों में प्राप्त जेवरों, मूर्ति मूर्तियों और मोहरों की भारी मात्रा और एक रूपता से जाहिर होता है एक रूपता से जाहिर होता है कि शिल्प उत्पाद मुख्य रूप में नगरवासियों की मांग के अनुकूलन होते थे। साथ ही योजना निर्माण के स्वरूप, लिपिबद्ध कार्य विवरण की आवश्यकता और इसके ऐसे श्रृंखलावाद स्थलों की मौजूदगी जिनमें विभिन्न आकार और स्वरूप वाले नगर और ग्राम अधिवास महत्वपूर्ण बातों में सक्रिय रूप में परस्पर संबंधित थे। और योजना निर्माण के स्वरूप विभिन्न विभिन्न कार्य विवरण की आवश्यकता और ऐसी श्रृंखला स्थलों की मौजूदगी से जिसमें विभिन्न प्रकार के और स्वरूप वाले नगर और ग्राम अधिवास महत्वपूर्ण बातों में सक्रिय रूप में परस्पर संबंध थे, जो विस्तृत पैमाने पर एक ऐसे प्रशासकीय संगठन अधिकांश पुरातात्विक दृष्टि से एक राजकीय समाज के भी द्योतक हैं। हड़प्पा सभ्यता की काली विधि में राज्यों की संख्या अनेक थी अथवा कोई एकीकृत साम्राज्य था, ये स्पष्ट नहीं हो पाया है। नगरीय अधिवास ही नगर राज्यों के रूप में क्रियाशील रहे, क्योंकि उनके विन्यास और स्वरूप में स्वरूप से स्थानीय कुलीन तंत्र, सौदागरों और शिल्पकारों की उपस्थिति के संकेत मिलते हैं। और अधिकांश पुरातात्विक दृष्टि से एक राजकीय समाज के भी द्योतक हैं। और हड़प्पा सभ्यता की कालविधि में राज्यों की संख्या अनेक थी और हड़प्पा सभ्यता की काल विधि में राज्यों की संख्या अनेक थी अथवा कोई एकीकृत साम्राज्य था, कोई एक, एक कोई एकीकृत साम्राज्य था, ये स्पष्ट नहीं हो पाया है। नगरीय अधिवास ही नगर राज्यों के रूप में क्रियाशील रहे हों, क्योंकि उनके विन्यास और स्वरूप से स्थानीय कुलीन तंत्र, सौदागरों और शिल्पकारों की उपस्थिति के संकेत मिलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट इज़ मुख्य विशेषताएं। सिंधु सभ्यता समकालीन कांस्य युगीन संस्कृतियों जैसे मोसोटोपोट मेसोपोटामिया की सुमेरी सभ्यता और पुराने मिस्र साम्राज्य। सिंधु सभ्यता समकालीन कांस्य युगीन संस्कृतियों जैसे मेसोपोटामिया की सुमेरी सभ्यता और पुराने मिस्र साम्राज्य से अनेक बातों में मेल खाने के बावजूद अपनी विशिष्ट पहचान रखती है। पहचान रखती है। एक बात तो यह है कि 10 लाख वर्ग किलोमीटर से अधिक भूभाग में फैली ये सभ्यता अपने समय की सबसे बड़ी नगरीय संस्कृति वाली सभ्यता थी। एक बात तो यह है कि 10 लाख वर्ग किलोमीटर से अधिक भूभाग में फैली ये सभ्यता अपने समय की सबसे बड़ी नगरीय सभ्यता वाली सभ्यता थी। कितनी बड़ी थी ये? 10 लाख वर्ग किलोमीटर से अधिक भूभाग में फैली ये सभ्यता अपने समय की सबसे बड़ी नगरीय सभ्यता वाली सभ्यता थी। मेसोपोटामिया और मिस्र की भांति, मेसोपोटामिया और मिस्र की भांति यहाँ भव्य धार्मिक पूजा स्थल, विशाल समाधि स्थल अथवा राजाओं के लिए शानदार महल नहीं बनाए जाते थे। मेसोटोपिया में मेसोपोटामिया और मिस्र के भांति यहाँ भव्य धार्मिक पूजा स्थल, विशाल समाधि स्थल अथवा राजाओं के लिए शानदार महल नहीं बनाए जाते थे। इसके विपरीत इस सभ्यता के विशिष्ट पहचान थी। इसके विपरीत इस सभ्यता की विशिष्ट पहचान थी। अपने नगरियों के लिए ऐसे नगर सुख सुविधाओं की प्रणाली जो उस समय के सभ्यता जगत के अन्य हिस्सों में शायद ही हो पाई थी, शायद ही हो पाई थी। इन सुविधाओं में स्नानगृह समेत बड़े घर, काम के लायक सड़कों और गलियों को नेटवर्क, जल निकास की विस्तृत व्यवस्था और एक विशाल विलक्षण जलपूर्ति प्रणाली जैसी बातें शामिल थीं। धोलावीरा में बांधों, जलाशयों, भूमिगत नलियों, नालियों के नेटवर्क और मोहनजोदड़ो पर हर तीसरे घर के लिए बेलनाकार कुओं से स्पष्ट होता था कि उस सभ्यता के नगर निवासी अपने समकालीन उन मेसोपोटामिया और उस और मिस्र निवासियों की तुलना में कितनी अधिक सुविधाओं से लैस थे, जिन्हें नेट निकटवर्ती नदी से बाल्टी में पानी भर भर कर लाना पड़ता था। जल निकास की विस्तृत व्यवस्था और एक विलक्षण जलपूर्ति प्रणाली जैसी बातें शामिल थी। क्या शामिल थी? इन सुविधाओं में स्नानगृह समेत बड़े घर, काम के लायक सड़कों और गलियों का नेटवर्क, जल निकास की विस्तृत व्यवस्था और एक विलक्षण जलपूर्ति प्रणाली जैसी बातें शामिल थीं। धोलावीरा में बांधों, जलाशयों, भूमिगत नालियों के नेटवर्क और मोहनजोदड़ो के हर तीसरे घर के लिए बेलनाकार कुओं से स्पष्ट होता था।
मोहनजोदड़ो में हर तीसरे घर के लिए बेलनाकार कुओं से स्पष्ट होता था कि उस सभ्यता के नगर निवासी अपने समकालीन उन मोसोटाप मोसोटोपमाई मोसो मेसोपोटामियाई और मिस्र निवासियों की तुलना में कितनी अधिक सुविधाओं से लैस थे, जिन्हें निकटवर्ती नदी से बाल्टी में पानी भर भर कर लाना पड़ता था। नेक्स्ट पॉइंट इज़ पृष्ठभूमि और उद्भव। पृष्ठभूमि और उद्भव। सिंधु स्थलों में, सिंधु स्थल मुख्य रूप से भारतीय उपमहादेश के उस भाग में विकसित हुए जो दिल्ली अरावली खम खंभात के भौगोलिक अक्ष के पश्चिम में है। सिंधु स्थल में, सिंधु स्थल मुख्य रूप से भारतीय उप महादेश के उस भाग से में विकसित हुए जो दिल्ली अरावली खपात खबात के भौगोलिक अक्ष के पश्चिमी में है। उस कटिबंधित के कई खंडों में ऐसा पूर्व लगभग सात हजार वर्ष और ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी के प्रथम भाग में नगर केंद्रों की उत्पत्ति के दौरान कृषक कृषक समुदायों का उद्भव और विकास हुआ। सिंधु स्थलें मुख्य रूप में रूप से भारतीय उपमहादेश के उस भाग में विकसित हुए जो दिल्ली अरावली खंबात खंबात के भौगोलिक अक्ष के पश्चिम में है। उस कटिबंधित के कई खंडों में ईसा पूर्व लगभग सात हजार वर्ष और ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी के प्रथम भाग में नगर केंद्रों के उत्पत्ति के दौरान कृषक समुदायों का उद्भव और विकास हुआ। कृषक समुदायों का उद्भव और विकास हुआ। हड़प्पा के स्थलों हड़प्पा के स्थलों पर व्यापक पैमाने पर पाए गए जीवन निर्वाह पद्धतियां जिसमें गेहूं और जौ की खेती तथा पशुपालन व्यापक प्रचालन का संयोग था। हड़प्पा सभ्यता के स्थलों पर व्यापक पैमाने पर पैमाने पर पाए गए जीवन निर्वाह पद्धतियां जिसमें गेहूं और जौ की खेती तथा पशुपालन के व्यापक प्रचालन का सहयोग था। पूर्व काल में बलूचिस्तान के कच्छी के मैदान में अवस्थित मेहरगढ़ तक पाए गए हैं, जहां पश्चिम एशिया में लगभग सात हजार वर्ष ईसा पूर्व कृषि आधारित जीवन का साक्ष्य मिला है। इस पूर्व पांचवीं शताब्दी से लेकर ये क्षेत्र बलूचिस्तान के बृहत भाग में उत्तर पूर्व में झोवे लोर लाई क्षेत्र से दक्षिण में लासबेला तक विस्तृत पाया जाता है। हड़प्पा सभ्यता के स्थलों पर व्यापक पैमाने पर पाए गए जीवन निर्वाह जिस पद्धतियाँ जिसमें पाए गए हैं गेहूं, जौ खेती का पशुपालन व्यापक प्रचालन का संयोग था और पूर्व काल में बलूचिस्तान के कक्षी के मैदान में अवस्थित मेहरगढ़ तक पाए गए हैं, जहां पश्चिम एशिया में लगभग सात हजार वर्ष ईसा पूर्व कृषि आधारित जीवन का साक्ष्य मिला है, जहां सात हजार ईसा पूर्व कृषि आधारित का जीवन का साक्ष्य मिला है।
ईसा पूर्व पाँचवीं शताब्दी से लेकर ये क्षेत्र बलूचिस्तान के बृहत भाग में उत्तर पूर्व में झोबे लोराई लोरलाई क्षेत्र से दक्षिण में लासबेला तक विस्तृत पाया जाता है। इसके साथ ही इस सभ्यता के विकास को सभ्यक समयक रूप से समझने के लिए ये ध्यान में रखना आवश्यक है कि सिंधु के अनेक पुरास्थल नदी के तटवीय निम्न भूखंडों में है और उन क्षेत्रों में अधिवास तथा जीविका पद्धति हड़प्पा सभ्यता की प्रस्फुटन के पूर्व में लगभग एक हजार वर्ष की अवधि में विकसित हुई। अनेक निम्न भूभाग भू क्षेत्रों में पूर्व परिता की एक लंबी अवधि रही थी। इसके साथ ही इस सभ्यता के विकास को समयक रूप से समझने के लिए ये ध्यान में रखना आवश्यक है कि सिंधु के अनेक पुरास्थल नदी के तटवर्ती निम्न भूखंडों में है और उन क्षेत्रों में अधिवास तथा जीविका पद्धति हड़प्पा सभ्यता की प्रस्फुटन के पूर्व लगभग एक हजार वर्ष की अवधि में विकसित हुए हैं। अनेक निम्न भू क्षेत्रों में पूर्ववर्तीता की एक लंबी अवधि रही थी। इस अनेक भू अनेक निम्न भू क्षेत्रों में पूर्वता की एक लंबी अवधि रही। ईसा पूर्व चौथी शताब्दी के प्रारंभ में चेलिस्तान का भूभाग व्यवसायों का एक सुपर सुपरिभाषित दौर था। ईसा पूर्व चौथी शताब्दी के प्रारंभ में चेलिस्तान का भूभाग व्यवसायों का एक सुपरिभाषित दौर था, जिसे हकर जिसे हकरा मृदभांड संस्कृति के नाम से जाना जाता था, जिसे हाकरा मृदभांड संस्कृति के नाम से जाना जाता था और ये नाम हकरा नदी के नाम पर दिया गया था और ये नाम हकरा नदी के नाम पर दिया गया, जिसके इर्द गिर्द विशिष्ट मृत्तिका का जमाव पहली बार खोजा गया, जिसका जिसके इर्द गिर्द विशिष्ट मृत्तिका का जमाव पहली बार खोजा गया। यद्यपि स्थलों का सबसे बड़ा केंद्रीय हकरा हकरा के इर्द गिर्द है, यद्यपि स्थलों का सबसे बड़ा केंद्रीय हकरा के इर्द गिर्द है, लेकिन इसका विस्तार मुल्तान में जालीपुर और हरियाणा के कुरनाल तक था। लेकिन इसका विस्तार मुल्तान में जालीपुर और हरियाणा में कुरनाल तक था। इसके अधिकांश स्थल छोटे शिवरी जैसी प्रतीत होते हैं। इसके अधिकांश स्थल छोटे शिवरी जैसे प्रतीत होते हैं, जहां कुछ स्थापित अधिवास बड़े पैमाने पर जिसकी जहां कुछ स्थापित अधिवास बड़े पैमाने पर बड़े आकार वाले हैं, जैसे बलूचिस्तान में लोथवाला जो 26.3 हेक्टेयर में फैला है।
जैसे बलूचिस्तान में लोथवाला जो 26.3 हेक्टेयर में फैला है। हकरा क्षेत्र निम्न भूखंडों की प्रथम संस्कृति वाला क्षेत्र है। हाकरा क्षेत्र निम्न भूखंडों की प्रथम संस्कृति वाला क्षेत्र है, जहां अनेक प्रकार के प्रस्तर और कांस्य के उपकरणों के उपकरण जिसके जहां अनेक प्रकार के प्रस्तर और कांस्य उपकरणों के उपयोग से मरुस्थलीय मरुस्थलीय और तटीय दोनों पर्यावरण काम में लाए जाते थे, जैसा कि जालीपुर के अल्पमूल्य प्रस्तर। जहाँ तक अनेक प्रकार के प्रस्तर और कांस्य के उपकरणों में उपयोग से मरुस्थलीय और तटीय दोनों पर्यावरण काम में लाए जाते थे, जैसा कि जालीपुर के अल्पमूल्य प्रस्तर। मूंगा और स्वर्ण मनकों के संग्रह से संकोचित संकेतित होता है, वहाँ ऐसी कच्ची सामग्री से बने माल भी मिले हैं। मूंगा और सर्व मनकों के संग्रह से संकेतित होता है कि वहाँ ऐसी कच्ची सामग्री से बने माल भी मिले हैं जो स्थानीय स्तर पर उपलब्ध नहीं थे, जो स्थानीय स्तर पर उपलब्ध नहीं थे। सिंधु के निचले भूखंडों के पश्चिमी किनारे की तरफ ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में एक अन्य संस्कृति का उदय हुआ। सिंधु के निचले भूखंडों के पश्चिमी किनारे की तरफ ईसा पूर्व की चौथी शताब्दी में एक अन्य संस्कृति का उदय हुआ, जिसे अमरी संस्कृति कहते हैं, जिसे अमरी संस्कृति कहते हैं, और जिसने कीर्तहार, गिरिपद और कोहिस्तान में प्रमुखता प्राप्त की, जिसने कीर्तहार, गिरिपद और कोहिस्तान में प्रमुखता प्राप्त की। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अमरी के कुछ स्थलों पर एक एक्रोसेक्टम निचला नगर विभाग के निशान पर पाए गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अमरी के कुछ स्थलों पर एक एक्रोसेक्टम निचला नगर भाग विभाग के निशान पाए गए हैं। ये एक आवासीय योजना थी, ये एक आवासीय योजना थी जो बाद में अति विकसित और परिष्कृत रूप में सिंधु स्थलों के निवास विन्यास में पाई जा सकती है। ये एक आवासीय योजना थी जो बाद में अति विकसित और परिष्कृत परिष्कृत रूप में सिंधु स्थलों के विन्यास में पाई जा सकती है। इस एक्रोसेक्टम की स्थानिक विशेषता का पता एक अति उच्च शंकुओं के आकार वाली पहाड़ से चलता है। इस एक्रोसेक्टम की स्थानिक विशेषता का पता एक अति उच्च शंकु आकार वाली पहाड़ी से पता चलता है, जिसके चारों ओर चबूतरे वाली पत्थर की दीवारें और ढलानों व सीढ़ियों के अवशेष मिले हैं। इस एक्रोसेक्टम की स्थानिक विशेषता का पता एक अति उच्च शंकुओं के आकार वाली पहाड़ी से पता चलता है, जिसके चारों ओर चबूतरे वाली पत्थर की दीवारें और ढलानों व सीढ़ियों के अवशेष मिले हैं। निचला नगर सामान्य आवासीय क्षेत्र जो सभ्यता घरेलू संरचनाओं से भरा हुआ था। निचला नगर सामान्य आवासीय क्षेत्र था जो सभ्य सभ्यता घरेलू संरचनाओं से भरा हुआ था।
सिंधु सभ्यता की निकटतम पृष्ठभूमि कोटदीजी संस्कृति के नाम से ज्ञात अगले चरण में निर्मित होता है। जब तक सामान्य संस्कृति सांस्कृतिक लोकाचार के तत्व सिंधु हाकरा के मैदानों और सिंधु गंगा के जल विभाजन के आर पार देखे जा सकते हैं, वहाँ अनेक योजना बंद और गढ़बंद बस्तियां हैं। हड़प्पा में उत्तरी, दक्षिणी और पूर्व पश्चिमी सड़कों की जाली के चारों ओर पंक्तिबद्ध आवासीय क्षेत्र सिंधु में कच्ची ईंटों का वन टू फोर के अनुपात में उपयोग और कुंडाल के में सड़कों में विस्कतन गर्त पर आधारित जल निकासी प्रणाली विशेष रूप में उल्लेखनीय है। सिंधु सभ्यता की निकटतम पृष्ठभूमि कोटदीजी संस्कृति के नाम से ज्ञात अगले चरण में निर्मित होता है। जब एक सामान्य सांस्कृतिक लोकाचार के तत्व सिंधु हाकरा के मैदानों और सिंधु गंगा के जल विभाजन के आर पार देखे जा सकते हैं, वहाँ अनेक योजनाबद्ध और गढ़बंद बस्तियां हैं। वहाँ अनेक योजनाबद्ध और गढ़बंद बस्तियां हैं। हड़प्पा सभ्यता में उत्तरी, दक्षिणी और पूर्वी पश्चिमी सड़कों की जाली के चारों ओर पंक्तिबद्ध आवासीय क्षेत्र सिंधु के कच्ची ईंटों का वन वन दशमलव टू दशमलव फोर के अनुपात में उपयोग और कुनाल में सड़कों में स्कतन। वहाँ विभिन्न अभिकल्प और स्वरूप वाले लेकिन अशनता मानकृति मान मानद भांडों के भारी संग्रह इनमें से कुछ तो सिंधु सभ्यता में भी पाए जाते हैं और प्रक्रिया शिल्प और परिष्कृत धातु क्रम जिसमें मुकुट और बाजूबंद शामिल हैं, जिसमें मुकुट और बाजूबंद शामिल हैं, समेत चक्रीयकार स्वर्ण मनेक मन के जो सिंधु सभ्यता की खास विशेषता हैं। कच्ची सामग्री के यातायात और विनिमय विभिन्न अभिकल्प वाले वर्ग वर्गाकार छापे की मोहरें पादी तथा धोलावीरा दोनों गुजरात में से सिंधु लेखन के कम से कम दो चिन्हों की प्राप्ति पक्की मिट्टी से बने अनेक नगरियों नारियों के ऐसी लघु मूर्तियों से मिली हैं, जिनमें वहां के निवासियों का अनुष्ठानिक विश्वास भी जाहिर होता है। यदि संपूर्णता में देखें तो इस दौर के लिए आरंभिक हड़प्पा पद का प्रयोग उपयुक्त लगता है। यदि संपूर्णता में देखें तो इसके दौर के लिए आरंभिक हड़प्पा पद का प्रयोग उपयुक्त लगता है, क्योंकि उसमें परिपक्व हड़प्पा काल पुरातन नगर सभ्यता के स्वरूप के लिए नमित के अनेक विशेषताएं पहले से ही मौजूद मिलती हैं। इनमें से कई विशेषताएं वाणिज्यिक और अन्य उत्कृष्ट सामिक सामाजिक समूह की उपस्थिति दर्शाती हैं और इनमें से कई विशेषताएं वाणिज्यिक और अन्य उत्कृष्ट सामाजिक समूह की उपस्थिति दर्शाती हैं। जब हम आवश्यक कच्ची सामग्री की प्राप्ति के व्यापक नेटवर्क पर आधारित शिल्प विशेषज्ञता की गहनता अथवा सिंधु के बाढ़ वाले मैदान में फसलों का नुकसान पहुंचाएं बगैर किसी कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता, जिसके लिए किसी हद तक योजना निर्माण का प्रबंध आवश्यक थे। किसी योजना जिसके लिए किसी हद तक योजना का निर्माण और प्रबंधक आवश्यक थे। जब हम आवश्यक कच्ची सामग्री की प्राप्ति के नेटवर्क पर आधारित शिल्प विशेषज्ञों की गहनता अथवा सिंधु के बाढ़ वाले मैदान में फसलों को नुकसान पहुंचाए बगैर कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता, जिससे के लिए कई हद तक योजनाएं निर्माण और प्रबंधक आवश्यक थे, पर विचार करते हैं तो नियंत्रित अथवा शासन के करने वाले विशिष्ट वर्ग का उद्भव और स्वरूप स्वतः स्वतः स्पष्ट हो जाता है। कुल मिलाकर इसमें संदेह नहीं कि सिंधु सभ्यता की जड़ें देश देशांज थीं और ईसा पूर्व चौथी और तीसरी सहा शताब्दियों में विकसित उत्तर पश्चिमी की पाषाण कांस्य युगीन संस्कृतियां इसकी इसकी पुरोगामी थीं। कतिपय आरंभिक इतिहासकारों के मत के विपरीत सिंधु के नगर सभ्यता के विचार के प्रसार अथवा पश्चिम एशिया से जनसमूहों के फैलाव के कारण निर्मित हुए हैं। कुल मिलाकर इसमें संदेह नहीं कि सिंधु सभ्यता की जड़ें देशांज थीं। सिंधु सभ्यता की जड़ें देशांज थीं और ईसा पूर्व चौथी और तीसरी शताब्दी में विकसित उत्तर पश्चिमी की पाषाण कांस्य युगीन संस्कृतियां इसकी पुरोगामी थीं। कतिपय आरंभिक इतिहासकारों के मत के विपरीत सिंधु के नगर सभ्यता के विचारों के प्रसार अथवा पश्चिम एशिया में जनसमूह के फैलाव के कारण निर्मित हुए हैं। जीवन निर्वाह पद्धति हम नेक्स्ट वीडियो पे में पढ़ेंगे। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और अपने फ्रेंडों के साथ भी शेयर करें ताकि इसका प्रॉफिट उन्हें भी हो। Thanks for watching my video.